Hello dosto, आप सबका स्वागत है unique Love Tips channel पर and wishing all of you a very happy new year. आप सबको न्यू ईयर की बहुत सारी शुभकामनाएं मेरे तरफ से और Unique Love Tips चैनल के तरफ से। और अगर आप चैनल पे नए हो तो प्लीज़ Subscribe कर लीजिए चैनल को और बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि सारे जो नोटिफिकेशंस हैं वीडियोस के वो आपको मिल सकें और ऐसे ही सारे वीडियोस को आप देख सको। तो चलिए आज का जो वीडियो का टॉपिक है वो देख लेते हैं। आज का जो वीडियो का टॉपिक है दोस्तों वो है क्या करें जब आपका जो partner है वो आपको बार बार block और unblock करे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। जब कोई आपको बार बार block करता है उसके बाद उसका जब मर्जी होता है वो आपको unblock करता है। इसके पीछे दो से तीन रीज़न हो सकते हैं। पहला जो रीज़न है वो है आप उस इंसान की ज़िंदगी में इतना ज़्यादा घुसते हो कि वो आपसे उब गया है, वो आपसे परेशान हो गया है या हो गई है और इसी वजह से वो आपको बार बार block करती है या block करता है। और ये कोई भी करेगा या कोई भी करेगी जब आप उसकी जो पर्सनल स्पेस है उस पर घुसोगे तो, क्योंकि सभी को एक पर्सनल स्पेस चाहिए होता है, हर एक इंसान की नीड है। और वहाँ पे अगर आप घुसोगे, कॉल करोगे, मैसेजेस करोगे, वीडियो कॉल करोगे, मतलब हर दिन लगे पड़े हो, तो ऐसे करोगे तो कोई भी इंसान इरिटेट फील करेगा यार और आपको block कर देगा या block कर देगी, ठीक है। ये हो गया फर्स्ट रीज़न। और जो दूसरा रीज़न है वो है कि उस इंसान के पास और कोई ऑप्शन नहीं है और कोई गेम खेलने के लिए नहीं है, इसलिए वो आपको बार बार block करता है, फिर unblock करता है, फिर block करता है, फिर unblock करता है। तो ये उसके लिए एक गेम है, उसके लिए एक टाइम पास है, उसको मज़ा आता है इस चीज़ को करते हुए, तो वो ये करता है या करती है, ठीक है। और थर्ड जो रीज़न है वो भी उस इंसान की मर्ज़ी के ऊपर ही है कि वो खुद कंफ्यूज है आपको लेके कि आपका क्या किया जाए, मतलब आपको block कर दिया जाए परमानेंटली या फिर unblock कर दिया जाए। तो इसी दुविधा में वो जी रहा है या जी रही है, तो इसलिए जब उसको लगता है कि नहीं आप उसके लिए परफेक्ट नहीं हो, तब वो आपको block कर देता है या block कर देती है। और जब उसको लगता है कि नहीं नहीं आप तो उसके लिए लिए ही बने हो या बनी हो, तब वो आपको unblock कर देता है। तो यहाँ पे तीन जो रीज़न है मैंने वो discuss कर दिया है। अब ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप कौन से कैटेगरी में अपने आप को डालोगे। अगर आप उसके लाइफ में घुसते हो बिना मतलब के, उसको पर्सनल स्पेस नहीं देते हो, एकदम हर वक्त कॉल मैसेजेस कॉल मैसेजेस ऐसे करते हो, तो यहाँ पे आपको जो अपना जो रवैया है उसको चेंज करना पड़ेगा। थोड़ा सा उसको टाइम दो, अपना अपना जो टाइम है उसको दो, ठीक है। क्योंकि ज़्यादा अगर घुसोगे तो आपको block करना जो है ये जो सिस्टम है वो आपको सहना पड़ेगा। यहाँ पे आप कुछ नहीं कर सकते क्योंकि यहाँ पे गलती जो है वो आपका है। और अगर दो जो और रीज़न मैंने बताया है, अगर ये बात है, अगर ये उसका नेचर है आपके partner का, तो यहाँ पे आ, आपको ऐसे partner से दूर रहना ही मैं बोलूँगी अच्छा है, क्योंकि ऐसे इंसान के साथ आप नहीं रह सकते जो आपको अपने मूड के हिसाब से ट्रीट करेगा या ट्रीट करेगी। जब उसको मूड होगा आपको block कर देगा, जब उसको मूड होगा उसको आपको unblock कर देगा या unblock कर देगी। तो ऐसे करके तो किसी का रिलेशनशिप नहीं चल सकता है ना। Relationship itself a very serious thing. वहाँ पे मजाक बन गए हो आप। आपका काम है कि आप चेक करते रहते हो कि मैं कब unblock हूँ, अरे मैं तो अभी unblock हूँ, अरे अरे नहीं यार अभी तो मैं block हूँ। तो ये चेक करते रहोगे क्या ज़िंदगी भर की आप कब unblock है कब block है? ऐसा तो नहीं चलता ना, ऐसा सच में नहीं चलता। तो ऐसे रिलेशनशिप में अगर हो तो ऐसे रिलेशनशिप से दूर होना ही बेहतर है, क्योंकि आपके लाइफ में और सारे भी काम है यार, आपके लाइफ में और सारे भी चीज़ें हैं जो जिस पे आपको फोकस करना ज़रूरी है। आपका सिर्फ यही काम तो है नहीं ना कि आप चेक करते रहोगे दिन भर कि मैं अभी block हूँ, ठीक है ठीक है, नहीं नहीं अभी मैं unblock हूँ, तो ऐसे करके तो नहीं चलता जी। सबकी लाइफ में सबको कोई ना कोई पर्पस रहता है, कोई ना कोई काम रहता है, कोई स्टडी करता है, कोई जॉब करता है, कोई बिजनेस करता है, बट कुछ ना कुछ सभी की लाइफ में है। अब ये आपका गलती है कि आप उस पर फोकस नहीं कर रहे हो और बाकी जो घटिया चीज़ें हैं जैसे कि कब मैं block हूँ कब मैं unblock हूँ, इस पे आप फोकस ज़्यादा कर रहे हो। क्यों कर रहे हो? खुद को वैल्यू नहीं करोगे तो यार कोई आपको वैल्यू नहीं करेगा, ये सच है। आप खुद को पहले वैल्यू करो। आप खुद के ऊपर जो अपने आप को जो आप ट्रीट करते हो ना, वो उसका जो पैटर्न है वो चेंज करना पड़ेगा आपको। आप अपने आप को ही ग्रांटेड लिए पड़े हो तो लोग तो आपको ग्रांटेड ही लेंगे ना, क्योंकि लोग तो देख रहे हैं कि आप तो खुद ही अपने आप को वैल्यू नहीं करते हो, तो क्यों आपको दूसरे लोग वैल्यू करेंगे। तो पहले अपने खुद की वैल्यू को समझो, खुद के ऊपर काम करो, थोड़ा बहुत अपने लिए भी वक्त निकाला करो जहाँ पे आप अपने लिए कुछ कर सकते हो, अपना जो भी आपका पैशन है उस पर काम कर सकते हो, ठीक है। Focus on yourself.